दियर स्टूडेंट्स वेलकम आज इस वीडियो दे विच असी करांगे मेरिट्स एंड डी मेरिट्स ओफ अरिथमेटिक मीन जिडी समांतर आउस्त हुन दिया है ओदे लाव ते हानिया सब तो पहला से गाल करांगे एदे मेरिट्सी सब तो पहला इदा गुण है जा लाव है सिंपल टू अंडरस्टेंड समझना असान है जिड़ अरिथमेटिक मीन है इदा परमुखलाब है कि इसमझना बहुत सौखा ते सरल है ते इदा फार्मूला वह भी बहुत ही ज़्यादा इजी है नेक्स्ट इजी तू कैलकूलेट गणना करना सौखाए दूसरा लाव यह किसान नूं इंज कैलकूलेट करना बहुत सौखाए क्योंकि इदा फार्मूला सौखाओन करके ज़्यादी कैलकूलेशन हूँ बहुत इजीली हो जान दिये Affected by the value, मुल द्वारा परवावित जड़ी arithmetic mean है ज़ा ओस्त है, हर एक एकाईदे मुल द्वारा है परवावित हुन दी है Rigid mathematical formula कठोर गनितिक formula ओस्त है जड़ी है एक rigid mathematical formula यूज कर दी है जीदना जड़े results ने ओहो चंगे मिल देने useful for algebraic treatment जड़ी algebraic treatment है ओदे लिए भी है useful है means गन्योग है जड़ी arithmetic mean है समांतर आसता है ओहो गन्योग गन्ना करन दे लिए भी algebraic treatment लिए लाब देक है center of gravity डाटे दा केंदर arithmetic mean दे आले दोले जड़ी है सारी वेल्योज ने ओहो कुम दियाने इस करके है center of gravity means डाटे दा केंदर भी है next है not based on position in the series इक आण्या दे स्थान दे उपर अधारित नहीं जड़ी arithmetic mean है गनित किती गई जड़ी है series होंदे आने ओदे विच्चों स्थान दे उपर अधारित नहीं होंदी इन्हों गन्ना दे उपर जड़ा अधारित है ओहो किता जानदा है next है certainty निश्चित ता एक निश्चित मुल है certain value है जो के अनुमानित नहीं है next है based on all items सारे मुल्लां दे अधारित जड़ी arithmetic mean हो सारे ही मुल्लां दे उपर एक जड़ा अधारित मुल है next है stability means स्थिर्ता sample दे विच पर वर्तन दे नाल जड़ी आसता है ओदे ते बहुत काट फरक पहन दाई means के ही stable रेंदी है next है basis of comparison तुल्ना दा अधार सिर्तादे कार ने एधी जड़ी तुल्ना एधी जड़ा comparison है ओ करंदे ली एधी वर्तों किती जान दी है next है accuracy test accuracy हुन दाई शुदता शुदता test एधा प्रिखन है जड़ा शुदता करंदे लेवी accuracy प्रापत करंदे लेवी किता जान दाई next है most familiar जानकार means जड़ी नुपा चंगी दरीक ना जान प्षान हुन दी है सड़ी एही के निवेकलाटांग हुन दे कार्न familiar भी है means बदिया सारे एधी वर्तों दो जानूने इस करके वीधी जड़ी वर्तों आँ किती जान दी है next है commonly used आम वर्तों एधी जड़ी वर्तों आँ जादा तर किती जान दी है इस करके एहे एक सारे नुँ जान प्षान बला कहलो ते जड़े विध्यार्थी व्यक्ती जोवी दी वर्तों कर देने means के उना ली commonly used दे विच आउन वालाई उनसी करांगे demerits of arithmetic mean समांतर आस्त दियां कमियां depends on each end every item हर इक मुलते निरपर हर इक मुलते जड़ी आस्त होद आरित हुन दी है इह डाटे तो जड़ी बारी मुलनातों पर वावित हुन दा है इधर जड़ा बदला है ओस्त दे विच भी बदला दर्सों दा है next है mean is not calculated without assumption कालपनिक ता तो बिना गर्ण जड़ी खुली श्रैनी हुन दी है ओदे विच आस्त नो गर्ण देली जड़ी कालपनिक उस्त है assumption है ओदे लोड महसूस हुन दी है जड़ी विच जड़ा वर्ग अंतराल है ओओ हुन दा है absurd results means कई बार जड़ी जड़ी results ने हो सही नहीं हुन दे मिन जसी इनों संखेब रूप दे विच नहीं कर सकदे ते डाटे नों संखेब विच करना बहुत ज़रूरी हुन दा है इस करके भी दी जड़ी वर्तों सही तरीक किनाल नहीं किती जासा दी क्योंके सानू जड़ी absurd results ने ओहो उना दी ज़रूरत हों दी है not useful in qualitative data analysis गुणवत्ता ली विशिलेशन नहीं उन सानू गुणवत्ता चाहिदी हुन दी है quality चाहिदी हुन दी है जड़ा data होदे विशिलेशन देली आस्त दा जड़ा उपयोग है ठीक नहीं हुन दा इस करके सही तरीक किना जड़ा data analysis हो नहीं हुन दा not existent figure गैर मौजूद कई वार जड़ी आस्त हुन दी है ओ सीरीज विचे जड़े मौजूद मुलने हो कई वार नहीं भी हुन दी इस करके सही है नू कहांगे भी है non existent जड़ा figure हो उधे रूप दे विचे शो हुन दी है unrealistic, kalpnik कई जड़े विदवानने हो आस्त नू mean नो ए मन देने के एह realistic नहीं है एह unrealistic है, मीन जड़े kalpnik है नो सिर्फ imagine किता जा सकता है summary problem संखेपता विचे मुश्किल संखेप किते के डाटे दी संखेपता करन वास्ते इदी जड़ी आस्त दी arithmetic mean दिया वर्तों नहीं किती जड़ी dear students मैं उमीद कर दिया किता अनो merits and demerits of arithmetic mean समझ आ गए होगा ते एक गल मैं तो अनो एक कहना चाहने है विजो मैं points English दे विच लिख दिया ए due to shortage of time है क्योंकि मैं वात वारत वाड़ी help करना चाहने है इसलिए मैं पंजाबी दे विच इनना नो एक वर जरूर बोल दिया जे मैं के word है unrealistic means kalpnik मैं नाल नाल तौन दोस दिया इस करके सारे जेड़े बच्चे ने means तुसी सही तरी के नाल फॉलो करो ते अपने paper दिवदे त्यारी करो thanks for watching